सर्दियों के मौसम में कई माता पिता बच्चों के साथ हिल स्टेशन तो कई माता पिता रेगिस्तान में घूमने का प्लान बनाते हैं। ऐसे में अगर सर्दियों के मौसम में बच्चों संग घूमते समय काफ़ी ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, नहीं तो उनकी तबीयत भी ख़राब हो हो जाती है। घूमना फिरना लगभग हर किसी को पसंद होता है। बच्चे भी समय समय पर घूमने के लिए माता पिता से जिद करते रहते हैं। इसीलिए कई माता पिता बच्चों के साथ पिकनिक मनाने के लिए भारत की हसीन जगहों पर पहुँचते हैं। अगर आप भी सर्दियों में बच्चों संग घूमने का प्लान है तो हम आपको कुछ ज़रूरी टिप्स बताने जा रहे हैं, जिन्हें फॉलो करके कई परेशानियों को आसानी से दूर कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के साथ घूमने का प्लान बना रहे हैं तो आ, सबसे पहले आपको मौसम के बारे में ज़रूर मालूम होना चाहिए। सर्दियों के मौसम में कई जगह अचानक ही बारिश होने लगती है। ऐसे में हिल स्टेशन या किसी अन्य जगह जाने से पहले मौसम की जानकारी रखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप मौसम की जानकारी नहीं रखते हैं तो आपके साथ साथ बच्चों की तबीयत भी ख़राब हो सकती है। इसलिए अगले तीन चार दिनों तक मौसम कैसा रहने वाला है, इसकी जानकारी ज़रूर रखें। सर्दियों में बच्चों संग हिल स्टेशन घूमने का प्लान बना रहे हैं तो सबसे पहले आपको गर्म कपड़े पैक करने की ज़रूरत है। इसके लिए सिर्फ स्वेटर ही नहीं, बल्कि वुलन जैकेट, वुलन टोपी, दस्ताने और रेनकोट भी पैक करना ना भूलें। इसके अलावा स्कार्फ, मफलर, जूते और दो तीन जुराबें ज़रूर पैक करें। इसके अलावा एक दो कंबल भी साथ में पैक करना ना भूलें। हम यह भी जानते हैं कि सर्दियों के मौसम में हिल स्टेशन जैसी जगहों पर नॉर्मल पानी मिलना मुश्किल हो जाता है। ऐसे में ट्रिप को सुखद बनाने के लिए साथ में थर्मल फ्लास्क ज़रूर, बहुत ज़रूरी हो जाता है। थर्मल फ्लास्क में पानी लंबे समय तक गर्म रहता है। अगर घूमते समय गर्म पानी का ऑप्शन नहीं हो तो आप थर्मल फ्लास्क का पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। कई बार हिल स्टेशन में गर्म पानी नहीं मिलता है। अगर आप अपने साथ बच्चों को सर्दी जुकाम से दूर रखना चाहते हैं तो फिर आपको फर्स्ट एड बॉक्स ज़रूर पैक करना चाहिए। फर्स्ट एड बॉक्स में सर्दी जुकाम के साथ साथ बुखार, दर्द, उल्टी आदि कई चीज़ों की दवाइयाँ ज़रूरी पैक करना चाहिए। इसके अलावा फर्स्ट एड बॉक्स में चोट लगने या कटने फटने की दवाइयाँ भी ज़रूर पैक करनी चाहिए, क्योंकि बच्चे ऐसी हरकतें करते रहते हैं तो उन्हें चोट लगने का डर रहता है। सफ़र में खाना पैक करने के लिए घर से स्नैक्स या फल पैक कर ले जाएँ और बच्चों संग सर्दियों में दो तीन दिन घूमने का प्लान बना रहे हैं तो आने जाने के लिए टिकट पहले से ही बुक करा करा लें। अगर दो तीन दिनों के लिए घूमने जा रहे हैं तो ये पहले से ही होटल भी बुक करा लें।
और दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब।